नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Objective Center पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, यह हमारा आईटीआई का official paper है जो कि फिटर ट्रेड का है। तो जो एग्ज़ाम हुआ था ऑनलाइन उसी का ये पेपर है। तो चलिए हम लोग इस क्वेश्चन पेपर को देख लेते हैं, ताकि अगर आप लोग एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो एक आइडिया लग जाए किस तरह से एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक, तो ये हमारा ऑफिशियल है, यहाँ पर इसलिए देख सकते हैं roll number, date of birth सब कुछ यहाँ पर हाइड किया गया है। और यहाँ पर देखिए ये जो है आपका सेकेंड ईयर का ईयर टू, यहाँ पर देख सकते हैं ईयर टू दिया गया है। ठीक, इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं ट्रेड थ्योरी के यहाँ पर है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और वर्कशॉप्स है। तो यहाँ पर इन ट्रेड थ्योरी से जो आपके क्वेश्चन रहते हैं, यहाँ पर साठ क्वेश्चन ट्रेड थ्योरी के रहते हैं, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के बीस क्वेश्चन रहते हैं और वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस से बीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक, बाकी यहाँ पर कितना क्वेश्चन किए थे, कितना क्वेश्चन सही हुए, इसके बारे में यहाँ पर जिक्र किया गया है, तो उससे हमें मतलब नहीं है। यहाँ पर देख सकते हैं पहला क्वेश्चन जो था कुछ इस प्रकार से था कि name of the mandatory symbol, इस अनिवार्य प्रतीक का नाम क्या है। तो देखिए ये जो प्रतीक है यह है आपका स्टॉप का साइन। यहाँ पर देख सकते हैं राइट आंसर यहाँ पर ए दिया गया है, तो ये आपका स्टॉप का साइन दिया गया है। जो ऑफिशियल प्रोवाइड किया गया आंसर की, मैं वही आप लोगों को बता रहा हूँ। जैसे कि अब दूसरा है कि what are the three factor causes fire, आग लगने के तीन कारण क्या हैं। तो आग लगने के जो तीन कारण हैं वो है फ्यूल, हीट और ऑक्सीजन, यानी कि ईंधन, उष्मा और ऑक्सीजन है। अगला है कि दुर्घटना से बचने का पहला कदम क्या है, यानी कि what is the first step of avoiding accident in work place. ठीक, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बाय ऑब्जर्विंग सेफ्टी प्रिकॉशन, यानी कि सुरक्षा सावधानियों को पालन करके हम लोग कार्यस्थल पर दुर्घटना से बच सकते हैं। ये हमारा पहला कदम होता है। ठीक, अब देखिए अगला जो क्वेश्चन है वहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, चौथा क्वेश्चन जो है हमारा, इसे हम थोड़ा और जूम कर लेते हैं। चौथा क्वेश्चन है कि which chisel is used for removing material on the corner of the keyway, कुंजी मार्ग के कोनों पर पदार्थ को हटाने के लिए किस चीजल या छैनी का प्रयोग किया जाता है। तो इसके लिए यहाँ पर देख सकते हैं राइट आंसर भी होगा डायमंड पॉइंट चीजल का हम लोग प्रयोग करते हैं कुंजी मार्ग के कोनों पर पदार्थ को हटाने के लिए। ठीक, अगला यहाँ पर देखिए हमारा पांचवा क्वेश्चन है। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है which part of the outside micrometer ensure a uniform pressure between the measuring surface, बाहरी माइक्रोमीटर का कौन सा भाग मापने की सतह के बीच एक समान दबाव सुनिश्चित करता है। तो वो हमारा रहता है रैचेट स्टॉप। तो ratchet stop correct answer option number D हो जाएगा। अगला देखिए हमारा जो छठा क्वेश्चन है यहाँ पर कह रहा है कि which type of hammer is used for riveting purpose, किस प्रकार के हथौड़े का उपयोग रिवेटिंग उद्देश्य के लिए किया जाता है। तो इसके लिए यूज किया जाता है ball peen hammer. Answer correct B option हो जाएगा। तो बॉल पिन हैमर का प्रयोग हम लोग रिवेटिंग के लिए यूज करते हैं।
तो रिवर्टिंग के लिए हम लोग रिवेटिंग या रिवर्टिंग के लिए यूज करते हैं। सातवां क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं, कह रहा है which is an integral part of stock in vernier bevel protector. Vernier bevel protector में स्टॉक का एक अभिन्न हिस्सा कौन सा होता है? तो यहाँ पर जो होता है वो हमारा रहता है डायल। तो डायल यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए आठवां क्वेश्चन दिया गया कि which part of combination set is used to mark and check angle of 90 degree and 45 degree. Combination set के किस भाग का उपयोग 90 डिग्री और 45 डिग्री के कोण को चिन्हित और जांचने के लिए किया जाता है? तो इसके लिए किया जाता है स्क्वायर हेड। स्क्वायर हेड का प्रयोग किया जाता है। अब देखिए नौवां क्वेश्चन जो है यहाँ पर है कि what is method of removing metal chips clogged between the teeth of files. फाइलों के दांतों के बीच फंसी धातु की चिप्स को हटाने के लिए किस विधि या मेथड का प्रयोग किया जाता है? तो इसके लिए यूज किया जाता है कॉपर स्ट्रिप। तो कॉपर स्ट्रिप यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर दसवां क्वेश्चन है, correct which part of universal surface gauge holder holds the scriber. Universal surface gauge का कौन सा हिस्सा स्क्राइबर को पकड़ता है? तो स्क्राइबर को पकड़ने का कार्य करता है स्नग। तो स्नग कार्य करता है यूनिवर्सल सरफेस गेज का जो स्नग होता है वह हिस्सा स्क्राइबर को पकड़ता है। अब देखिए अगला है कि which sheet metal is highly resistant to corrosion and abrasive. जंग और घर्षण के लिए कौन सी सीट धातु अत्यधिक प्रतिरोधी है? तो ये जो ज़्यादा प्रतिरोधी वो रहता है एल्युमिनियम। तो सी आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा एल्युमिनियम। बारह नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है, कह रहा है which cutting fluid used for drilling in cast iron. Cast iron की ड्रिलिंग के लिए किस कटिंग फ्लूइड का यूज किया जाता है? तो इसके लिए यूज किया जाता है ड्राई एयर जेट। तो ड्राई एयर जेट का प्रयोग हम लोग कास्ट आयरन की ड्रिलिंग के लिए कटिंग फ्लूइड के रूप में यूज करते हैं। अब देखिए तेरह नंबर का क्वेश्चन है, कह रहा है which flux used for soldering steel. Steel की सोल्डरिंग के लिए किस फ्लक्स का यूज किया जाता है? तो स्टील की सोल्डरिंग के लिए जो फ्लक्स यूज किया जाता है वह रहता है हमारा एल्युमिनियम, अमोनियम क्लोराइड। तो अमोनियम क्लोराइड रहता है हमारा स्टील की सोल्डरिंग के लिए जो हम लोग फ्लक्स यूज करते हैं। चौदह नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है, कह रहा है what is the material used for manufacturer rivets. Rivet के निर्माण के लिए उपयोग की जाने वाली सामग्री क्या है? तो देखिए रिवेट के निर्माण के लिए जो सामग्री यूज की जाती है वो रहता है माइल्ड स्टील। तो माइल्ड स्टील यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि name of steel metal operation. ये जो मेटल ऑपरेशन हो रहा है, सीट मेटल ऑपरेशन हो रहा है, इसका नाम क्या है? तो ये कहलाता है हमारा ग्रूविंग। तो ग्रूविंग यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। सोलह नंबर को क्वेश्चन है यहाँ पर, करें which sheet metal withstand contact with water and exposure to weather, यानी कि कौन सी धातु की सीट पानी और मौसम के संपर्क को झेल सकती है? तो जो झेलने के लिए रहती है वह रहता है गैल्वेनाइज्ड आयरन, यानी कि जो जस्ताकृत लोहा होता है वह धातु की जो सीट रहती है पानी और मौसम के संपर्क को झेल सकती है।
अगला है कि what is oxygen cylinder colour. Oxygen cylinder का रंग कैसा होता है? तो ऑक्सीजन सिलेंडर का कलर जो होता है वह काला होता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला कि what is storing capacity of oxygen cylinder. Oxygen cylinder की भंडारण क्षमता क्या होती है? तो ऑक्सीजन सिलेंडर की जो भंडारण क्षमता होती है वह सात मीटर क्यूब होता है। अगला है what is colour painted on the acetylene gas cylinder. जो एसिटिलीन गैस सिलेंडर होता है उस पर किस तरह का पेंट लगा होता है? तो उस पर मैरून कलर का। ऑक्सीजन वाला कलर काला होता है और जो एसिटिलीन वाला रहता है वह हमारा मैरून कलर का रहता है। ठीक, बीस नंबर का क्वेश्चन है which process blow out the cylinder valve socket before connecting the regulator. Regulator को जोड़ने से पहले सिलेंडर वाल्व सॉकेट को कौन सी प्रक्रिया ब्लो आउट कर देती है? तो कहता है क्रैकिंग। तो क्रैकिंग यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है which comparator is used in mass production. Mass production में कौन सा कंपरेटर ज़्यादा यूज किया जाता है? तो इसके लिए यूज किया जाता है न्यूमेटिक। तो न्यूमेटिक कंपरेटर का यूज किया जाता है मास प्रोडक्शन में। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। बाईस नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पर what is the name of system if the size of the hole is kept constant shaft is varied. यदि छेद का आकार स्थिर रखा जाता है और शाफ्ट अस्थिर है तो सिस्टम का नाम क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है शाफ्ट बेसिस सिस्टम। तो यदि छेद का आकार स्थिर है और शाफ्ट अस्थिर है तो उसे हम लोग कहते हैं शाफ्ट बेस्ड सिस्टम। अगला है तेईस नंबर का question which part indicates the reading of dial test indicator. Dial test की रीडिंग किस हिस्से से प्राप्त करते हैं? तो जो हमारा डायल टेस्ट की रीडिंग होता है उसे हम लोग प्राप्त करते हैं पॉइंटर से। चौबीस नंबर क्वेश्चन है what is the number of fundamental deviation in the basis system B I S system available. उपलब्ध बी I S प्रणाली में आधारभूत जो फंडल डेविएशन की संख्या होती है कितनी होती है? तो ये रहता है हमारा ट्वेंटी फाइव। अगला है कि how to identify high spots while scraping. खरोचते यानी कि स्क्रैपिंग के समय आप उभरे हुए स्थान को कैसे पहचानेंगे? जिसे हम लोग पहचानेंगे प्रूसियन ब्लू से। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है which gauge use to check internal thread of components. भागों की अंतर अंतर चूड़ियों को मापने के लिए कौन सा गेज यूज किया जाता है? तो देखिए कह रहा है यहाँ पर आंतरिक भागों की जो चूड़ियाँ होती हैं उसको नापने के लिए किस गेज का यूज किया जाता है? तो उसके लिए किया जाता है थ्रेड प्लग गेज का यूज किया जाता है। अगला सत्ताईस नंबर का question what is the name of part mark as X in hand reamer. Hand reamer में एक्स से चिन्हित जो भाग है यह क्या कहलाता है? तो यहाँ पर ये जो एक्स वाला भाग है क्या कहलाएगा? यह कहलाता है हमारा टेपर लीड एंगल। तो टेपर लीड एंगल कहलाता है।
अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, what is counter sink angle of chamfering in the end of drill hole for threading. Threading के लिए ड्रिल किए गए छेद के अंत में चैम्फरिंग के लिए काउंटर सिंक कोण क्या होता है? तो इसके लिए 120 डिग्री रखा जाता है। अगला है what is the name of the angle mark in X in the reamer. Reamer में जो एक्स से चिन्हित भाग है वह क्या है? तो एक्स से जो चिन्हित ये वाला जो भाग है यह कहलाता है हमारा हेलिक्स एंगल। तो हेलिक्स एंगल यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला इकतीस number question, what is the term the top surface joining the two sides of a thread. चूड़ी के दोनों सतह से जुड़ने वाले शीर्ष सतह को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है crest. Option number B correct हो जाएगा। अब यहाँ पे थर्टी वन नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of part mark as X in telescopic gauge. Telescopic gauge में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है? तो ये जो चिन्हित भाग है एक्स वाला, यह कहलाता है हमारा प्लंजर लॉक। तो प्लंजर लॉक यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है कि what is the tool used in grinding operation. Grinding operation में प्रयुक्त उपकरण क्या है? तो ये जो ग्राइंडिंग उपकरण है यह कहलाता है डायमंड ड्रेसर। डायमंड ड्रेसर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। थर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of part mark as X in centre lathe. Centre lathe यानी कि जो केंद्र खराद होता है उसमें जो एक्स से चिन्हित भाग है उसका नाम क्या है? तो ये जो है हमारा एप्रन कहलाता है। जो यहाँ पर ये जो नीचे का भाग रहता है ये हमारा एप्रन कहलाता है। अगला है थर्टी फोर नंबर कि which type of thread is used in screw jack. Screw jack में किस प्रकार के थ्रेड का यूज किया जाता है? तो देखिए जो स्क्रू जैक रहता है इसमें जो थ्रेड यूज किया जाता है वो रहता है हमारा स्क्वायर थ्रेड। स्क्वायर थ्रेड यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, what type of cutting tool used in mass production. बड़े पैमाने पर उत्पादन के लिए किस प्रकार के कटिंग टूल का यूज किया जाता है? तो इसके लिए किया जाता है थ्रो अवे टाइप टूल, यानी कि थ्रो अवे टाइप टूल का यूज किया जाता है बड़े पैमाने पर उत्पादन के लिए। अगला what is the name of the operation. ये जो ऑपरेशन हो रहा है इसका नाम क्या है, या इसका जो नाम है यह है अंडर कट शोल्डर। तो अंडर कट शोल्डर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए सैंतीस नंबर का क्वेश्चन है, which is the vertical distance from crest to the root. Crest से रूट तक की जो ऊर्ध्वाधर दूरी होती है वह क्या कहलाती है? तो देखिए क्रेस्ट से रूट तक की जो ऊर्ध्वाधर दूरी होती है यह कहलाता है डेप्थ। अगला है which bearing withstand load is parallel to its axis. किस बियरिंग का भार इसके अक्ष के समानांतर होता है? तो ये होता है आपका थ्रस्ट बियरिंग। तो थ्रस्ट बियरिंग यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है name the type of part shown in assembly technique. Assembly technique में दिखाया गया भाग के प्रकार का नाम बताइए। तो ये जो है ये हमारा कहलाता है कार्टर पिन। तो कार्टर पिन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। चालीस नंबर का क्वेश्चन है, which assembly technique is similar to riveting method. कौन सी असेंबली तकनीकी रिवेटिंग विधि के समान है? तो यह है आपका पिनिंग। पिनिंग यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, व्हाट आर फंडामेंटल यूनिट, जो मूलभूत इकाइयाँ होती हैं सात, वो कौन कौन से हैं इसमें से बताना है, जिसमें से ये तीन ही दिया गया है। तो यहाँ पर है लेंथ, मास और टाइम, लंबाई, द्रव्यमान और समय, ये है मूलभूत इकाई, फंडामेंटल यूनिट है। फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, what denotes letter M in M K S system, M K S प्रणाली में एम क्या दर्शाता है? तो देखिए एम जो रहता है ये हमारा मीटर को दर्शाता है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। के बताता है किलोग्राम को, एस बताता है सेकेंड को। What is the product of zero point zero zero three गुणे जीरो पॉइंट फाइव, यानी कि जीरो दशमलव जीरो जीरो तीन गुणे दशमलव पाँच का गुणनफल क्या होगा? तो इसको करेंगे तो देखिए लास्ट से करेंगे तो तीन पचे पंद्रह हो जाएगा, इसके बाद चार अंक पे दशमलव लग जाएगा। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन दिख रहा है? ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, what is definition of ratio, अनुपात की परिभाषा क्या है? तो कह रहा है relation of two quantities of the same kind, एक ही तरह की दो मात्राओं का संबंध है। फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, what will be the RPM of similar gear if a one eighty M M dia meshes with sixty M M dia gear and the bigger gear makes sixty RPM. यदि एक सौ अस्सी एम एम व्यास वाला गियर साठ एम एम व्यास वाले गियर पर जुड़ा हुआ है और बड़ा गियर साठ आरपीएम से घूमता है तो छोटे गियर का आरपीएम क्या होगा? तो देखिए जो छोटे गियर का आरपीएम होगा वो वन एट्टी आरपीएम होगा। फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, which mechanical property of a metal offers resistance deformation in cutting tool, धातु की कौन सा यांत्रिक गुण एक काटने के उपकरण में लोचदार विरूपण के लिए प्रतिरोधन प्रदान करती है? तो ये जो प्रतिरोध प्रदान करती है ये रहता है हमारा हार्डनेस। अब देखिए अगला है कि, कि किस मिश्र इस्पात का उपयोग ये उपकरण बनाने के लिए किया जाता है? Which steel is using for make precision instrument, तो किसका यूज किया जाता है प्रिसीजन इंस्ट्रूमेंट बनाने के लिए? किस इस्पात का प्रयोग किया जाता है? इसके लिए किया जाता है इनवार इस्पात। ठीक, ये हो गया। अगला है what is called mass per unit volume of a substance, किस पदार्थ के द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को क्या कहा जाता है? तो किसी पदार्थ के द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को कहा जाता है डेंसिटी यानी कि घनत्व। अगला है फोर्टी नाइन नंबर का क्वेश्चन। तो फोर्टी नाइन नंबर का क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है what is called if the body passes only magnitude और साइज एलोन, जिस वस्तु में परिमाण या साइज होता है उसे क्या कहा जाता है? तो देखिए जिस वस्तु में परिमाण या साइज होता है उसे कहा जाता है स्केलर क्वांटिटी यानी कि अदिश राशि कहा जाता है। पचास नंबर क्वेश्चन है, what is the value for specific heat of water, पानी की विशिष्ट ऊष्मा का मान क्या होता है? तो देखिए जो पानी की विशिष्ट ऊष्मा होती है वह एक होती है।
अब यहाँ पर है 51 नंबर का question, what is the boiling point of water in Fahrenheit scale. Fahrenheit scale में जो पानी का क्वथनांक होता है वह कितना होता है? तो फ़ारेनहाइट स्केल पर जो पानी का क्वथनांक होता है वह 212 डिग्री से फ़ारेनहाइट होता है। अब देखिए 52 नंबर क्वेश्चन है, convert 273 degree Celsius into kelvin scale, minus दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड को केल्विन में बदलिए, तो ये जो है आपका कहलाता है जीरो केल्विन। तो माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस ये आपका जीरो केल्विन हो जाएगा। अब देखिए 53 नंबर का क्वेश्चन है, which is unit of current है, धारा की इकाई क्या है? तो देखिए जो धारा की इकाई है वह है एम्पियर। अगला है कि which is very good conductor, निम्न में से कौन सा एक बहुत अच्छा कंडक्टर है या चालक है? तो वह है हमारा कॉपर, कॉपर एक अच्छा चालक है। 55 नंबर क्वेश्चन है, what is the resistance of an electric iron if the rating of electric iron is 220 volt and 500 watt. यदि एक इलेक्ट्रिक आयरन की रेटिंग 220 वोल्ट है, 500 वाट्स है, तो उसका प्रतिरोध कितना होगा? तो इसका प्रतिरोध होगा छियानवे दशमलव आठ ओम। छप्पन नंबर क्वेश्चन है, what is the side of a square whose area is six two five M M square. एक वर्ग की भुजा क्या होगी जिसका क्षेत्रफल छः दो पाँच एम एम स्क्वायर है? तो देखिए अगर क्षेत्रफल है आपका 625, जिसका आपको भी पता होगा, अगर वर्ग है तो वर्ग का ए होता है, तो वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर, यानी कि 625 का अगर आप लोग वर्गमूल निकालेंगे तो ये आपका आ जाएगा 25, तो 25 25 एम छः सौ पच्चीस। फिफ्टी सेवन का है यहाँ पर, what is parameter of scalene triangle having sides of forty M M, twenty M M and twenty eight M M. उस विषमभुज त्रिकोण का परिमाप क्या होगा जिसकी भुजाओं की माप चालीस एम एम, बीस एम एम, अट्ठाईस एम एम है। तो इनको क्या करेंगे हम लोग, सभी को जोड़ लेंगे, तो ये हमारा देखिए चालीस, बीस, साठ और अट्ठाईस यानी कि अट्ठासी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। परिमाप क्या होता है, तीनों भुजाओं का योग हो जाएगा परिमाप। 58 नंबर क्वेश्चन है, what is the velocity ratio of a wheel and axle if the radii of wheel and axle are 375 mm and 75 mm respectively. Wheel एवं एक्सल का वेग अनुपात क्या होगा यदि व्हील एवं एक्सल की त्रिज्या क्रमशः तीन सौ पचहत्तर एम एम और पचहत्तर एम एम, तो ये होगा आपका 5। अगला है, which example for first order lever. First order lever के लिए कौन सा उदाहरण है? ये है आपका ए पेयर ऑफ साइसर सीजर्स, यानी कि सीजर्स का एक पेयर।
अगला है what is the value of theta if sine theta equal to under root three by two. Theta का मान क्या होगा यदि sine theta equal to under root three by two है। तो हमें भी पता है कि जो साइन सिक्सटी का मान होता है वह under root three by two होता है। इकसठ नंबर क्वेश्चन है, after receiving interview call what is the next step. साक्षात्कार कॉल प्राप्त करने के बाद अगला कदम क्या है? यह कहलाता है अपीयर एट इंटरव्यू, साक्षात्कार में जाएं। बासठ नंबर क्वेश्चन है, fill in the blank with present progressive tense of the verb the train dot dot through the tunnel. क्रिया के वर्तमान प्रगतिशील काल के साथ रिक्त स्थान भरें। The train dot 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 through the tunnel. तो देखिए यहाँ पर जो रहेगा the train is passing through the tunnel. अगला है word that in pronounced the same as another word but different in meaning is called. कह रहा वह शब्द जो किसी दूसरे शब्द के समान होते हैं लेकिन अर्थ में भिन्न होते हैं उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है होमोफोन्स। अगला है an illegal activity committed on the internet is called. Internet पर की गई एक अवैध गतिविधि को क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है साइबर क्राइम यानी कि अपराध। What is the expansion of F Y I S M S. F Y S M S का विस्तार क्या है? तो ये उसका पूर्ण विस्तार है for your information. Sixty six number question है, in which orientation the text is printed length wise. किस ओरिएंटेशन अभिविन्यास में टेक्स्ट पाठ लंबाई वार प्रिंट मुद्रित होता है? तो वो रहता है आपका portrait mode. The expansion of W A N is, W A N का पूर्ण रूप क्या है, फुल फॉर्म क्या है? तो क्या है आपका वाइड एरिया नेटवर्क होता है डब्ल्यू ए एन का full form. Dedication to a particular work is called. किसी विशेष कार्य के लिए समर्पण को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है कमिटमेंट। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर 69 नंबर क्वेश्चन है, which one is not an essential characteristic to achieve success. सफलता प्राप्त करने के लिए कौन सा आवश्यक लक्षण नहीं है? तो सफलता प्राप्त करने के लिए जो आवश्यक लक्षण नहीं है वह है अनएथिकल वर्क। तो अनएथिकल वर्क यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। सत्तर नंबर क्वेश्चन है, which one is considered to be a poor communication. किसको पुअर कम्युनिकेशन माना जाता है? तो जिसको पुअर कम्युनिकेशन माना जाता है वो रहता है मास इज एम्बिजियस, यानी कि संदेश अस्पष्ट होना। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, money invested in purchasing of raw material, payment of wage and salaries, rental, electricity ETC come under. कच्चे माल की खरीदी, मजदूरी और वेतन, किराए, बिजली आदि के भुगतान में निवेश किया गया पैसा आता है किसके अंतर्गत? यह आता है आपका वर्किंग कैपिटल, यानी कि कार्य कार्यशील पूंजी के अंतर्गत आता है। अब देखिए बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, in an economic growth role of entrepreneur is to. आर्थिक विकास में उद्यमी की भूमिका क्या होती है? तो उद्यमी की भूमिका रहता है इम्प्रूव पर कैपिटा इनकम, प्रति व्यक्ति आय में सुधार करना। अगला है expansion of ATM is. ATM का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एटीएम का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। अब चौथा number question, which one of these document is not acceptable for fulfilment of KYC norm. KYC मापदंडों को पूरा करने के लिए निम्न में से कौन सा दस्तावेज स्वीकार नहीं है? तो देखिए जो दस्तावेज स्वीकार नहीं है वो है आपका इनकम सर्टिफिकेट। अगला है the study of living things in relation to their environment is called. उनके पर्यावरण के संबंध में जीवित चीज़ों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है इकोलॉजी यानी कि पारिस्थितिकी। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, vibration and radiation comes under. कंपन और विकिरण के अंतर्गत आता है कौन? तो ये आता है आपका फिजिकल हैजर्ड, शारीरिक जोखिम के अंतर्गत आता है। सतहत्तर number question, under factory act the worker weekly hour should not exceed more than. Factory act के तहत साप्ताहिक रूप से काम करने वाले कर्मचारी को किससे अधिक नहीं होना चाहिए? ये होना चाहिए आपको अड़तालीस घंटे से अधिक नहीं होना चाहिए। अगला है which one of the following is an air pollution. निम्न में से कौन सा एक वायु प्रदूषक है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड क्या है? ये आपका एयर पोल्यूशन है। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन करें, the total number of popular quantity tool are. लोकप्रिय गुणवत्ता उपकरणों की कुल संख्या कितनी है? तो वह है आपका सात। Which formula is correct to quantify the quality. कौन सा फार्मूला सही है? तो यह है आपका कि capital Q equal to capital Q by E. Option number B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक, यहाँ पर दोस्तों ये हमारा क्वेश्चन खत्म होता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और भी हम वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। तब तक के लिए आप लोग बने रहिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.